गाइज, अगर आप अपने बच्चे के लिए किसी ऐसी स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिसमें आपका पैसा सुरक्षित रहे और आपको गारंटेड रिटर्न्स भी मिले, तो पीपीएफ काफ़ी काम की ही स्कीम है। पीपीएफ यानी Public Provident Fund एक सरकारी स्कीम है। पीपीएफ पंद्रह साल बाद मैच्योर होती है, यानी इसका लॉक इन पीरियड पंद्रह साल रखा गया है। इस स्कीम में हर साल आप मिनिमम पाँच सौ रुपये और मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं। करंट टाइम में सेवन पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट भी मिल रहा है। ऐसे में आप इस स्कीम के थ्रू अपने बच्चे के फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि पीपीएफ अकाउंट किस उम्र के बच्चों के लिए खोला जा सकता है और क्या माता पिता बच्चों के अकाउंट पर टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। बच्चों के लिए पीपीएफ अकाउंट खुलवाने की कोई मिनिमम एज नहीं रखी गई है। उसके जन्म से लेकर कभी भी अकाउंट खोला जा सकता है। बच्चों का पीपीएफ खाता उसके अभिभावक यानी पेरेंट्स द्वारा खोला जाता है। इसमें इन्वेस्टमेंट भी पेरेंट्स ही करते हैं, लेकिन अट्ठारह की उम्र पूरी होने के बाद बच्चा अपने अकाउंट को खुद से हैंडल कर सकता है और खुद उसमें इन्वेस्ट भी कर सकता है। क्या बच्चों के अकाउंट पर भी पेरेंट्स को मिलता है tax benefit? Guys, PPF में इनकम टैक्स के एक्ट के सेक्शन अस्सी सी के तहत टैक्स की छूट का प्रावधान है। अगर आप अपने बच्चों के नाम पर पीपीएफ अकाउंट खुलवाकर उसमें पैसा जमा करते हैं तो आपको इनकम टैक्स के सेक्शन अस्सी सी के तहत टैक्स की छूट दी जाएगी। इनकम टैक्स के रूल्स के अकॉर्डिंग बच्चों के अकाउंट में जमा किया जाने वाला अमाउंट माता पिता यानी पेरेंट्स द्वारा कमाया गया है तो उस पर भी टैक्स की छूट भी ले सकते हैं। कैसे खुलवाएं बच्चों का पीपीएफ अकाउंट? गाइज, बैंक या पोस्ट ऑफिस जहां आप चाहें वहां पर अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। वहां पीपीएफ अकाउंट खोलने का फॉर्म मिल जाता है। सबसे पहले फॉर्म में मांगी गई जानकारी को भरें। फॉर्म में बच्चे के माता पिता या कानूनी अभिभावक के पासपोर्ट साइज फोटो और के वाई सी डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। इसके अलावा बच्चे की एज का सर्टिफिकेट चाहिए होगा। इसके लिए आप बाल आधार, हॉस्पिटल से मिला बर्थ सर्टिफिकेट या कोई अदर सरकारी रूप से मान्य जन्मतिथि प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। सभी दस्तावेजों के साथ फॉर्म को जमा करें। इसके बाद बच्चे के नाम पीपीएफ अकाउंट खुल जाएगा। कई बैंक्स तो ऑनलाइन पीपीएफ अकाउंट्स खोलने की सुविधा भी देने लगे हैं, लेकिन उसके लिए उस बच्चे के पेरेंट्स का पहले से ही उस बैंक में सेविंग अकाउंट होना जरूरी है। अगर हमें पीपीएफ अकाउंट मैच्योरिटी से पहले ही बंद करना हो तो क्या होगा? गाइज, मैच्योरिटी से पहले पीपीएफ अकाउंट्स को तभी बंद किया जा सकता है जब बच्चे की higher education के लिए पैसों की जरूरत हो। इसके लिए उस बच्चे के पेरेंट्स को उस कॉलेज का एडमिशन सर्टिफिकेट देना होगा। पेरेंट्स को अकाउंट्स बंद कराने की ये सुविधा अकाउंट्स का टाइम पीरियड पाँच साल पूरे होने के बाद ही दी जा सकती है। गाइज, सेकंड केस है, अगर आप अपना अकाउंट बंद नहीं करना चाहते, बस थोड़ी अमाउंट उससे निकालना चाहते हैं, तो इस केस में आपको एक सर्टिफिकेट देना होगा कि इन पैसों की जरूरत आपके बच्चे को है। I hope guys आपको ये इन्फॉर्मेशन और वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही आप इस वीडियो को आउट ऑफ टेन कितना रेट करने वाले हो हमें कमेंट कर बताओ। जल्द मिलते हैं किसी ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Bye guys, keep growing.